हेलो फ्रेंड्स वे हूं अलका और आप देख रहे हैं आयूश हेल्थ मंत्रा चैनल गर्म पानी पीने से भले ही अच्छा न लगे लेकिन इसके हेल्थ बेनिफिट्स आपको जरूरे से पीने पर मजबूर कर देंगे यूँ तो आज से 10 गलास पानी पीना शरीर के लिए बहुत जरूरी होता है लेकिन अगर दिन में 3 बाग गर्म पानी पीया जाए तो शरीर को बिमारियों से आसानी से बचाया जा सकता है वही modern lifestyle और बिगड़े खान पान के बीच अधिकतर पुरुष पेट साफ न होने की समस्या से परिशान है सुबह उटने के बाद कई पुरुष पेट साफ होने की कोशिश में अलग-अलग तरीके आजबाते हैं सुबह पेट साफ होने पर आप पूरे दिन अच्छा महसूस करते हैं और digestion भी सही रहता है कहते भी हैं पेट सही तो सब सही लग-भग 70% बीमारियां आपके पेट से शुरू होती हैं एक्सपोर्ट भी रोजाना कम से कम 10-8 गलास पानी पीने की सलाह देते हैं पेट को दुरुस्त रखने के लिए लोग अलग-अलग तरीके अपनाते हैं इसमें रात में हैवी खाना, इससे दूरी के अलावा हरी सब्दियों का सेवन शामिल है हाल ही में भारत सरकार के आयुश मंत्रा लएने भी इम्मुनिटी बूस्ट करने के लिए कुछ आसान आयूर्वेडिक उपाए और घरेलुन उसके शेर किये हैं उस लिस्ट में गरम पानी को भी रखा गया है इससे आपकी इम्मुनिटी बूस्ट हो सकती है और आप कॉरना वायरस की संक्रमन से बच सकते हैं कई लोग पेट की समस्या से राहत पाने के लिए सुबह ओद कर पानी पीते हैं यह सही है कि सुबह में पानी पीना सेहत के लिए फायदे मंद रहता है कुछ लोग कांबे के बरतन में रखा पानी पीटे हैं, तो कुछ मिट्टी के बरतन में रखा पानी पीना पसंद करते हैं. रोजाना कितने ग्लास पानी पीना चाहिए हो? पानी दुनिया का सबसे सस्ता हेल्फ सप्लिमेंट है. एक्सपर्ट्स नॉर्मल इंसान को दिन भर में 4-5 लिटर पानी पीने की सला देते हैं, लेकिन यह ज़रूरत आपके शरीर, मौसम और अक्टिविटी की हिसाब से बदलती रहनी चाहिए. भरपूर पानी पीना आपको कई तरह से फायदा दे सकता है, इससे आप विबिंद बिमारियों से दूर रहके हैं. गर्म पानी आप किसी भी समय पी सकते हैं, लेकिन यदि आप सुबह उठकर एक-दो गलास गर्म पानी पीते हैं, तो आपकी सेयद के लिए और भी वहतर हो सकता है. आईए जानते हैं गर्म पानी पीने के फायदे, healthy digestion. काई लोग पूरे दिन में सिर्फ चार से पांच गलास पानी पीते हैं, ऐसा करने वाले लोगों का पानी छोटी आथ एब्जॉब कर लेती हैं, और आपका digestive system dry हो जाता है. यही धीरे-धीरे bowel movement में मुश्किल हो जाती है लंबे समय तक dehydration रहने से कब्स की समस्या हो जाती हैं. इससे भी मलत्याग में परिशानी हो सकती हैं. भविश में यही चीज़े बवासीर और अन्य समस्याव का कारण बन जाती हैं. गरम पानी आपके भोजन को ब्रेक करने में मदद करने के साथ ही digestive process को active रखता हैं. इससे कम करने में मदद मिल सकती हैं. पानी से हमारी बॉली अधिक से अधिक nutrients को absorb कर पाती हैं और toxins बहार निकल जाते हैं. साल 2003 में पब्लिश हुई एक study के मुताबिक ठंडे पानी की अप्रेक्षा गरम पानी पीने से वजन जल्दी कम हो सकता है. रिसर्च के मुताबिक भोजन कर आधान से पहले 500 ml गरम पानी पीने से metabolism में 30% की वृधई होती है. लेकिन शोष करता वो honANS जैसे ही पानी का तापमान बढ़ाया तो metabolism में 40% की वृधई हो गई. इसलिए यह 스ाष्ठ है की गरम पानी से metabolism 30-40 make बढ़ętा है. और पानी सोचे है आप दिन में जितनी बार गरम स्ट्रेस को कम करें गरम पानी पीने से तनाव और चिंता को मैनेज करने में भी मदब मिल सकती है एक स्टाडी के मताबिक गरम लिक्विट तनाव को कम करने के लिए कारगर है लेकिन ये थी आप चाय कॉफी पीते हैं तो ये आपकी फिलिंग्स को भी मार देती हैं इसलिए गरम पानी पीना आपका एक बहतर लिकल्प है स्टाडी के मताबिक ऐसे कुछ प्रभाव इनमें मौजूद कैफीन के कारण होते हैं जो इनसान के मूड को बदल सकते हैं गरम पानी पीने से stress nervous system को बहतर बनाया जा सकता है और आपकी tension कम हो जाती है body को detox करता है natural health advocates के मुताबिक गरम पानी शरीर को detoxifize करने में मदद करता है थोड़ी थोड़ी तेर में गरम पानी पीने से शरीर का तापमान बढ़ने लगता है दूसरा यह कि जब आप गरम पानी पीते हैं या उससे नहाते हैं तो आपकी बॉडी की अंतह एंडोक्राइन सिस्टेम आक्टिव होते हैं जिससे आपको पसीना आने लगता है पसीने के माधिम से टॉक्सिन शरी से बाहर निकलते हैं इससे रोम छिद्रों को साफ करने में मदद मिलती हैं दर्ध कम करता है किसी भी प्रकार के दर्ध में हीट पैक और गरम पानी की बोतल से सिकाई करने की सला दी जाती हैं इससे आपको उपर से गर्मी मिलती है। यदि आप गरम पानी पीते हैं तो आपको शरीर के अंदर से गर्मी मिलती है। दर असल गरम पानी दर्द वाले मसल्स में blood flow को सही कर सकता है। लेकिन इसकी अधिक्ता से सूजन बढ़ भी सकती है। इसलिए किसी एक्सपर्ट की सला लेकर ही ऐसा करे। अन्य लाब इसके अलावा गरम पानी पीने से सर्दी जुकाम में भी राहत मिलती है। और blood circulation सही रहता है। इसी तरह गरम पानी पीने से कब्स की समस्या नहीं होती और भूग भी खुलकर लगती है। यह चादी में जगड़न और cholesterol की problem को भी राहत देता है। गरम पानी पीने से risk वैसे तो गरम पानी पीना फाइदमंध है। लेकिन यदि कोई ज्यादा गरम पानी पीता है तो उसके मूः, गले वो पेट में इंजरी हो सकती है। इससे चाले skin जलने जैसी समस्या होने का खत्रा है। इसलिए पानी पीने से पहले देख लें किया अधिक गरम तो नहीं। काफीन कॉफी ये चाय के रूप में गरम पेय पीने से शरीर में काफीन की मात्रा बढ़ सकती है। इसलिए कॉफी की अप्रेक्षा गरम पानी को महत्वद है। 2008 में हुई एक study के मताबिक, 48-60 डिगरी Celsius तक गरम पानी आप पी सकते हैं। गरम पानी पीने से कोई भी बिमारी ठीक नहीं होगी, लेकिन शरीर में पानी की कमी नहीं होने से आपको बिमारी का खत्रा कम रहेगा। इसलिए जो लोग पहले से गरम पानी का सेवन करते हैं, उनसे भी इस बारे में पूछें। निश्चित ही वह आपको अपना अनुभव बता पाएंगे। अधिक जानकारी के लिए किसी एक्सपोर्ट की सला लेना न भूले।